Hey guys, this is Imran and you watching Tech Review. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि pan card को aadhaar card से कैसे लिंक करते हैं। तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह तक आपको अपने pan card को aadhaar card से लिंक किसी भी हाल में कर लेना है, नहीं तो फिर जब नया साल आएगा दो हज़ार अठारह तब आपको में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गूगल में टाइप करते हैं इनकम टैक्स और उसके बाद आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो हम इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के साथ आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जो कि आपको कुछ ऐसा दिखता है। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, new to e filing, registered user और न्यू असिस्टेंट। तो हमको सबसे पहले इस पर आईडी बनाना पड़ेगा, तो हम रजिस्टर्ड यूज़र पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद हमें यहाँ पे चूज़ करना है सिलेक्ट यूज़र टाइप, तो हम इसे सिलेक्ट करते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारे जो है कि कैटेगरी हमें मिल जाती है, लेकिन हमें खुद के लिए बनाना है तो हम इंडिविजुअल चूज़ करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू। तो यहाँ पे हमें काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन जो है कि फिल करना पड़ेगा, जैसे पैन, तो यहाँ पैन का नंबर डालना होगा, फिर सरनेम है, middle name, first name, date of birth और रेसिडेंशियल स्टेटस। तो चलिए मैं जल्दी जल्दी इसे फिलअप कर लेता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पे चूज़ करेंगे रेसिडेंट और करेंगे कंटिन्यू। उसके बाद यहाँ पे हमें और भी इंफॉर्मेशन हमसे पूछी जाएंगी भरने के लिए, तो हमें इन्हें फिल करना पड़ेगा। तो हमें यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट करना है। तो पासवर्ड क्रिएट करने के लिए आपको capital letter, small letter, special character और नंबर यूज़ करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिखा है tech at the rate one two three, T capital है, ई सी ए स्मॉल है, at the rate one two three. ऐसे आप अपना खुद का पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए। ठीक है, तो मैं पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। उसके बाद अगला ऑप्शन है प्राइमरी सीक्रेट क्वेश्चन का। तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है select secret question from the drop down, this can be used to reset your password. तो अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो इस क्वेश्चन को यूज़ करके आप अपना पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन देना बिल्कुल कंपलसरी है, क्योंकि जिन जिन सेक्शन पे आपको यहाँ पे मिलता है स्टार वाला साइन, तो वो फील्ड मैंडेटरी है, आपको भरना बिल्कुल ज़रूरी है, बिना भरे ये काम नहीं करेगा। ठीक है, उसके बाद दूसरा क्वेश्चन को हम सिलेक्ट कर लेते हैं और उसमें हम अपना आंसर डाल लेते हैं। यहाँ पे आप शो सीक्रेट आंसर पर क्लिक करके अपने जो आंसर दिया है उसे आप यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपने सही भरा या फिर नहीं। तो यहाँ पे अगला ऑप्शन है कॉन्टैक्ट डिटेल्स का। तो हमें यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट डिटेल्स जो है कि ऐड करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं।
तो यहाँ पर ध्यान रहे कि जो फील्ड मैंडेटरी है स्टार साइन वाला उसे ज़रूर भरें, जो मैंडेटरी नहीं है उसे नहीं भी भरेंगे तो काम चल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगला ऑप्शन था primary mobile number belongs to, तो मैंने सेल्फ कर दिया, ये मेरा नंबर है। फिर उसके बाद अगला ऑप्शन है प्राइमरी ईमेल आईडी का, तो हम इसमें ईमेल आईडी ऐड कर देते हैं। फिर यहाँ पे नीचे में आपको primary email I D belongs to, ये किसका है, तो ये मेरा है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने अपना डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस वगैरह फिल करना पड़ेगा, तो मैं अपना एड्रेस फिल कर लेता हूँ जल्दी जल्दी। फिर करेंगे हम कंटिन्यू पे क्लिक। तो हमें यहाँ पे दो ओ टी पी जो है कि भेजी जाएंगे, पहला है फ़ोन पे और दूसरा है अपने ईमेल आईडी पे। तो दोनों जगह हमको एक एक ओ टी पी मिलेगा जो कि हमें वेरीफाई करना है, तो हम कंफर्म कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमें दो ऑप्शन मिल गए हैं, एक ईमेल ओ टी पी का, एक मोबाइल ओ टी पी का। तो हमें अपना ईमेल और मोबाइल दोनों जगह ओ टी पी को यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। ईमेल वाले पे ईमेल लॉगिन कर लीजिए और ओ टी पी डाल दीजिए। तो मैं ईमेल ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे ईमेल आ चुका है, हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ पे हमें ईमेल है, your email O T P for registration in e filings is मेरा ओ टी पी, तो इसे हम कॉपी करके वहाँ इंटर कर देंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। तो अगला ऑप्शन है मोबाइल ओ टी पी का। तो जो हमने अपना मोबाइल नंबर दिया था रजिस्ट्रेशन करते समय, तो उस पर एक ओ टी पी आया होगा, आप वहाँ डाल के इसे वैलिडेट कर दीजिए। उसके बाद हमारा I D जो है यहाँ पे क्रिएट हो गया। उसके बाद हमारा यूज़र I D होगा, हमारा pan card नंबर और पासवर्ड वो होगा जो हमने बनाया था। ठीक है, तो उसके बाद मैं खोलता हूँ अपना ईमेल दोबारा से और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ऑलरेडी ईमेल आ चुका है जहाँ पे मेरा ट्रांजैक्शन आईडी दिया हुआ है और एक मेल आया हुआ है मेरे यूज़र आईडी के बारे में। तो यहाँ पे वही सेम चीज़ है। ठीक है, तो हम लॉगिन कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ लॉगिन का वो बॉक्स है वो ओपन हो गया। तो यूज़र आईडी की जगह पे हम डालेंगे अपना pan card नंबर, उसके बाद पासवर्ड इंटर कर देंगे। फिर यहाँ पे अपना चूज़ करेंगे डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे जो ऊपर कोड दिया हुआ है जिसे बोलते हैं कैप्चा कोड, हमको यहाँ पे फिल करना पड़ेगा, तो हम फिल कर लेते हैं। फिर करेंगे लॉगिन। तो हमारा जो आईडी है और लॉगिन हो चुका है। अब हमें यहाँ पे पूछा जा रहा है aadhaar नंबर, तो हमें यहाँ पे अपना aadhar card नंबर जो है इंटर करना पड़ेगा। तो आप यहाँ से अपना aadhar card number इंटर कर दीजिए। फिर यहाँ पे है नेम एज पर आधार, आपके aadhaar card पे जो नाम है वो यहाँ पे इंटर कर दीजिए। फिर अगला ऑप्शन है I have only year of birth in Aadhaar card. तो अगर आपके aadhaar card में सिर्फ ईयर है तो आप इसे टिक कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। लिंक now करने से पहले आप जो है कि एक बार वेरीफाई जरूर कर लीजिए अपना नाम और आधार नंबर। ठीक है, अब लिंक now पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मैसेज आ गया, Aadhaar PAN linking is completed successfully. ठीक है, तो हमारा आधार और pan card लिंक हो चुका है। तो हम एक बार फिर से चेक कर लेंगे। तो उसके लिए हम चलते हैं प्रोफाइल सेटिंग्स पे और नीचे एक ऑप्शन है लिंक आधार, इस पर को क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है your PAN is linked to Aadhaar number और आपका aadhaar number का लास्ट डिजिट। तो हमारा pan card जो है aadhaar card से लिंक हो चुका है। आपके फ़ोन पे और ईमेल पे एक कंफर्मेशन मेल और एस एम एस आपको मिल जाएगा कि आपका pan card जो है aadhaar card से लिंक हो गया है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं एक मेल आया हुआ है, Aadhaar PAN seeding successfully completed. हम इसे ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे हमें मैसेज मिल चुका है कि हमारा जो pan card है वो aadhaar card से लिंक हो चुका है। ठीक है, तो ये रहा कंफर्मेशन मेल जो मैंने आपको दिखा दिया। तो ऐसे ही मेल आपको भी मिल जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे कि अपने pan card को aadhaar card से कैसे लिंक करना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और अगर आपका कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आपके सामने मेरे चैनल का लोगो आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। So guys, thanks for watching, bye.